नमस्ते, मेरा नाम है कुलदीप और लोकसभा चुनाव 2019 को लेकर अब स्थिति लगभग साफ हो गई है। भारतीय जनता पार्टी दोबारा सत्ता में आती हुई दिख रही है, एनडीए गवर्नमेंट दोबारा बनती हुई दिख रही है। इसके फैक्टर्स क्या रहे, इसके कारण क्या रहे, इस पर बात करने के लिए इस वक्त मेरे साथ हैं बीबीसी हिंदी सेवा के रेडियो संपादक राजेश जोशी जी। राजेश जी, किस तरह से देखते हैं इस चुनाव को अभी?
पर चुनाव के नतीजे तो आ ही चुके हैं, तो अब मेरा देखना क्या और आपका देखना क्या?
अभी कुछ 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 जगहों पर अभी रुझान ही है, पूरे नतीजे नहीं आए हैं, लेकिन ये मोटा मोटी एक आ ही गया है कि किसकी सरकार बन रही है।
वो हाँ, उन रुझानों से अब पता चलता है किस तरफ जा रहा है, किस डायरेक्शन में जा रहा है।
तो पहला कारण क्या, बड़ा सबसे बड़ा कारण आप क्या समझते हैं कि भाजपा को इतना बड़ा प्रदर्शन देना?
बहुत संक्षेप में अगर कहा जाए तो नरेंद्र मोदी की अपील, नरेंद्र मोदी की निजी अपील है जो कास्ट, क्रीड और सबसे ऊपर उसका असर हुआ है। यानी उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में जहाँ पर जिसकी राजनीति बहुत जातियों में विभक्त है, भारतीय जनता पार्टी की खूबी यह है, बल्कि ये कहें कि नरेंद्र मोदी और उनके सिपा सालार अमित शाह जो भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष हैं, उनकी खूबी यह है, एक तरफ तो कास्ट का उन्होंने इस्तेमाल किया, कास्ट की जातिगत राजनीति का इस्तेमाल किया, कभी अपने आप को पिछड़ी जाति का बताया नरेंद्र मोदी ने, लेकिन उसके साथ साथ जो जातियों में विभक्त उत्तर प्रदेश की राजनीति है उसकी दीवारों को ढहाया भी उन्होंने। तो समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी दोनों के साथ आने के बावजूद अगर 60 के आसपास का आंकड़ा छू रही है भारतीय जनता पार्टी और एनडीए, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि न तो समाजवादी पार्टी का कोर वोटर और न ही बहुजन समाजवादी का पार्टी का कोर वोटर उसके साथ लॉयल रहा। क्यों नहीं रहा लॉयल ये? क्योंकि जब ये चुनाव प्रचार चल रहा था उस वक्त ये इस तरह की रिपोर्टें आ रही थी कि तमाम घरों में बुज़ुर्ग जो हैं वो तो थोड़ा सा नोटबंदी से परेशान थे, बेरोज़गारी वगैरह से से परेशान थे, लेकिन घर के नौजवान, उन पर नरेंद्र मोदी की अपील का सीधा असर होता था। वो नौजवान जो तबका है, वोटर है, उस पर उसका असर हुआ। और ख़ासतौर पर जब बालाकोट हुआ तो घर में घुस के मारूंगा वाला जो नारा था, उससे नौजवानों को बड़ी
जी। उत्तर प्रदेश का आपने जिक्र किया, उसमें उनचास फीसदी के करीब अभी भारतीय जनता पार्टी को वोट मिलता हुआ दिख रहा है।
जी।
तो क्या हम इस तरह से ये निष्कर्ष अभी निकाल सकते हैं कि सपा और बसपा का जो कोर वोटर था जिसका आप जिक्र कर रहे थे, उसने इस बार साथ छोड़ दिया अपने कोर पार्टीज का?
ये तो पिछले बार जो है 2014 में जिस तरह के नतीजे आए थे उससे भी एक कदम आगे नतीजे आ गए हैं एक लिहाज से। हालांकि तब उन्नीस सौ दो हज़ार चौदह में चौहत्तर सीटें मिली थी बीजेपी को, लेकिन तब कहा जाता था कि नरेंद्र मोदी की लहर है। इस वक्त तो वो क्वाइट लहर थी जो अंदर ही अंदर ज़मीन के अंदर थी और ऊपर से दिख नहीं रही थी।
तमाम विश्लेषक ये कह रहे थे कि पीक पे, जेनिथ पे अपने बीजेपी पहुंच चुकी है 2014 में, अब अगर जो होगा उससे नीचे ही आएगी, लेकिन वो तमाम कयास आराइयाँ गलत साबित हुई।
जी। आपने कहा कि जातीय दीवारों को लगभग उन्होंने ढहा दिया उत्तर प्रदेश में कई स्तरों पे, पूरी तरह से नहीं तो। तो ये समझना चाहेंगे जी।
इस्तेमाल भी किया और ढहाया भी, इस्तेमाल छोटी-छोटी जो जाति वाली पार्टी हैं उनके साथ अलायंस भी किया, लेकिन अपील जो नरेंद्र मोदी की निजी अपील है वो जातियों से परे गई।
बिल्कुल बिल्कुल, अपना दल वगैरह से। तो इसकी क्या अगर प्रधानमंत्री की जो सरकार की जो योजनाएं थी, खासतौर से समाज कल्याण को लेकर के इन्होंने जो योजनाएं चलाई, सोशल वेलफेयर स्कीम्स, लोग कहते हैं कि उसने जातीय दीवारों को ढहाया, मसलन प्रधानमंत्री आवास योजना, उज्ज्वला योजना, जिनको मकान मिले, सिलेंडर मिले। क्या आपको लगता है कि ये एक ज़मीन पर इसने एक बड़ा फैक्टर के तौर पे निभाया जो दिल्ली से नहीं दिखा, कम दिखा?
देखिए, चुनाव प्रचार के दौरान जब भी हम बात करते थे लोगों से, और ख़ासतौर पर मैं बात करता जब शॉपिंग मॉल में झाड़ू लगाने वाली महिला जो उत्तर प्रदेश में जिसका घर है, या कोई ऑटो चलाने वाला जो एटा मैनपुरी से आया है, उनसे पूछते थे तो वो बाकी कहते थे कि यहाँ दिल्ली में बहुत अच्छा काम हुआ है, हमारे बच्चे को अच्छी एजुकेशन मिली है, लेकिन राष्ट्रीय स्तर पर ये तो देश का सवाल है ना, और देश तो सिर्फ मोदी जी संभाल सकते हैं। इस तरह का नैरेटिव आ रहा था उस तबके से जो बहुत ही डाउन ट्रोडन और वर्किंग क्लास जिसे कहते हैं। <clears throat> खूबी भारतीय जनता पार्टी के जो रणनीतिकार हैं उनकी ये खूबी है, और अब साबित हो गया है, कहने में भी बहुत आसान है, उनकी खूबी ये है कि एक नारा अगर कोई मान लीजिए नरेंद्र मोदी लगाते हैं तो उनके 10 लाख 15 लाख या कई लाखों समर्थक जो हैं, जो फ्रीलांसर्स हैं, यानी जो पार्टी से सीधे जुड़े हुए नहीं हैं, सिर्फ सिंपथाइजर्स हैं, वो भी अपने ट्विटर पे, अपने हैंडल पे उसी नारे को रिपीट करते हैं। कांग्रेस में आप देखिए, नरेंद्र मोदी अगर कोई बात करते हैं तो एको आता है हजारों लाखों लोगों का, घर में घुस के मारूंगा जैसे, तो नौजवानों के बीच में बहुत पॉपुलर हो गया, और नरेंद्र मोदी घर में घुस के मारते हैं। दूसरी तरफ आप कल्पना कीजिए राहुल गांधी, चौकीदार चोर है, अब होगा न्याय, ऐसा लगता है इस अरण्य रोदन हो रहा है और उसमें सिर्फ और सिर्फ राहुल गांधी अकेले वो नारा लगाने वाले हैं, उनका एको तक नहीं आता है कहीं, ऐसा परसेप्शन है। अब हालांकि वायनाड में राहुल गांधी बम्पर वोटों से जीत रहे हैं, लाखों, अमेठी में पीछे चल रहे हैं, आ रहे हैं या जो भी है अभी पीछे चल रहे हैं, लेकिन परसेप्शन ऐसा है कि वो अकेला आदमी है जो कह रहा है चौकीदार चोर है, अकेला आदमी है जो बहत्तर हजार रुपए देने की जो बात कांग्रेस ने कही थी वो पहुंच ही नहीं पाई लोगों तक।
आगे चल रहे हैं, पर अमेठी में हार भी रहे हैं, उनकी पारंपरिक सीट रहे। जी जी।
जब जिस दिन अनाउंस किया था उसके बाद फिर से ठंडे पड़ गए। मैनिफेस्टो में उन्होंने एफ्सपा वगैरह की बात कही, हाफ हार्टेड, आधे आधे मन से कहते हैं।
तो वही हम समझ, क्या ये प्रचार तंत्र कमज़ोर था कांग्रेस का, इस तरह से देखें, या इस तरह से देखें कि सब चीज़ें होने के बावजूद चेहरा नहीं था, तो जब प्रधानमंत्री के समकक्ष किसी को खड़े जनता देखना चाहती थी तो कोई चेहरा नहीं पाती थी।
हर चुनाव में कई फैक्टर्स होते हैं, इसमें भी कई फैक्टर्स हैं। एक तो जो मॉडल है भारतीय जनता पार्टी का, वैसा मॉडल हिंदुस्तान में और किसी का नहीं है, किसी पॉलिटिकल पार्टी का वैसा मॉडल नहीं है।
भारतीय जनता पार्टी एक आनुषांगिक संगठन है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का, जैसे कि बजरंग दल है, जैसे कि अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद है, भारतीय मजदूर संघ है, या और तमाम ये वनवासी कल्याण आश्रम है, उसी तरह भारतीय जनता पार्टी भी है, पॉलिटिकल आर्म है। जो विजन है हिंदुस्तान को लेकर के, भारत को लेकर, वो विजन जो है नागपुर में तय होता है और उसको लेकर के चाहे अभी अमित शाह और नरेंद्र मोदी बहुत बड़े दिखते हों क्योंकि राजनीति में हैं, लेकिन वो कार्यकर्ता जो जंगलों में काम करता है, आदिवासियों के बीच में काम करता है, वो आरएसएस का कार्यकर्ता है। ऐसा कोई मॉडल और नहीं है, चाहे ममता बनर्जी हो, चाहे कम्युनिस्ट पार्टी हो या कांग्रेस हो, वो अपने आप में खुद मुख्तार पार्टी है, उनका फैसला बाहर से नहीं होता है। भारतीय जनता पार्टी अपने फैसले खुद करती है, लेकिन उसमें एक एक बॉडी है जो उसको ओवरऑल डायरेक्शन देती है, वो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ है। और कार्यकर्ता ढांचा जो है, कार्यकर्ता वो संघ का कार्यकर्ता है जो बीजेपी के कार्यकर्ता के साथ कंधे से कंधा मिला के लड़ता है, और वही उसके दिमाग में ये नहीं होता कि उसको ये पोस्ट मिल जाएगी, ये सीट मिल जाएगी, ये पैसा मिल जाएगा, ये चेयरमैनशिप मिल जाएगी, बिल्कुल नहीं रहता है। वो एकदम मिशनरी जील से काम करता है और उसका उसका मकसद ये है कि पूरे हिंदू समाज को एक साथ लाना। अब यहाँ पर ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि नरेंद्र मोदी की जो निजी अपील है वो हिंदू जातियों को के का जो विभाजन है उसको उसको पिघला देती है। तो इस लिहाज से नरेंद्र मोदी सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ को सूट करते हैं टॉप लीडर के तौर पे।
ठीक है। इस चुनाव में बालाकोट एयर स्ट्राइक इससे ठीक पहले हुई, तो राष्ट्रवाद का भी बड़ा मुद्दा हमने प्रवक्ताओं के मुंह से सुना, भाजपा प्रवक्ताओं के मुंह से सुना कि राष्ट्रवाद इस चुनाव में बड़ा मुद्दा है। आपको लगता है कि वो फैक्टर था, कोई एक फैक्टर था, या असल में ज़मीन के नीचे कोई और चीज़ें, कालीन के नीचे कोई असल मुद्दे दूसरे थे?
देखिए, फिर से भारतीय जनता पार्टी के जो रणनीतिकार हैं उन्होंने हिंदुत्व को हिंदुत्व को राष्ट्रवाद से इक्वेट कर दिया। ये करने में वो सफल हुए कि जो हिंदुत्व है वही राष्ट्रवाद है, और ये हिंदुओं को या मेजॉरिटी हिंदुओं को ये समझाने में वो सफल हुए। बालाकोट जब हुआ, बालाकोट पे एयर स्ट्राइक जब की गई, उसके बाद दावा किया, अमित शाह ने दावा किया कि 300-250 लोग मारे गए हैं वहाँ पे। इसके बाद बहुत अरसे तो उसका कोई जिक्र नहीं हुआ, यानी चुनाव में नरेंद्र मोदी ने खुद किया उसका जिक्र, एक प्रचार के तौर पर बालाकोट को बार बार नहीं कहा, कह के फिर चुप हो गए। उसका एक साइकोलॉजिकल लेवल पे लोगों के दिमाग के पीछे कहीं वो वो दर्ज हो गया कि अगर ये फैसला करने वाला आदमी है तो सिर्फ नरेंद्र मोदी है। नोटबंदी फिर उसमें आ गई, फिर उसमें और तमाम लिंचिंग इतनी हुई, टुकड़े टुकड़े गैंग का पूरा चला। पिछले पाँच साल में अवार्ड वापसी हुई, नरेंद्र मोदी का विरोध पुरजोर तरीके से हुआ, not in my name campaign चला, इसका कतन कोई असर नहीं पड़ा। ये ये उन ताकतों को भी सोचना चाहिए जो जिन्होंने इस तरह के कैंपेन नरेंद्र मोदी के खिलाफ चलाए, उनको ये सोचना चाहिए कि आखिर क्यों वो अपनी बात जनता तक नहीं पहुंचा पाए। लिंचिंग हो रही है, सबके आंखों के सामने हो रही है, वीडियोस बनाए जा रहे हैं लिंचिंग के और वो स्प्रेड हो रहे हैं, लेकिन वोट में जहां तक बात आती है वो पूरी तरह से पोलराइज हो गया।
एक कनेक्ट की बात अगर करेंगे, चूंकि नरेंद्र मोदी का अपनी जनता से, अपने वोटरों से कनेक्ट बहुत अच्छा है, उसकी बहुत बात होती है, क्या विपक्ष के नेताओं का, चाहे वो किसी भी पार्टी के हों, वैसा कनेक्ट दिखता नहीं है? तो ये कनेक्ट की
आप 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 खुद ही सोचिए कि जब पिछली बार नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री पद की शपथ ली थी, उसके अगले दिन से ही वो पूरा पूरी तरह से चुनावी मोड में आ गए। जो एजेंडा था, सबसे पहले 370 पर बहस उन्होंने शुरू की, लगातार एक के बाद एक, एक के बाद एक उन्होंने एजेंडा को अपना इंप्लीमेंट किया, कभी शांति से नहीं बैठे। उसी तरह से उसी तरह से अब आप कंपैरिजन कीजिए राहुल गांधी का, यानी जो आ, आप आप क्या सवाल कर रहे थे, मैं सॉरी भूल गया कुछ।
मैं कनेक्ट के बारे में कह रहा था कि जो
हाँ हाँ बिल्कुल। तो जो सीधा कनेक्ट है, जो ज़बान बोलते हैं अमित शाह या नरेंद्र मोदी, वो आपकी मेरी सड़क पर चलने वालों की ज़बान है। पाँच साल तक ये अपना एजेंडा लागू करने के लिए तैयार हुए। अब दूसरी तरफ कांग्रेस में देखिए प्रियंका गांधी, उनका सबसे जो तुरप का पत्ता ट्रंप कार्ड था, पाँच साल तक खामोश गायब रही, कुछ नहीं रहा, कहीं सामाजिक उसमें उनका दखल नहीं था, कहीं कोई वो किसी आपदा में नहीं गई, किसी विपदा में नहीं गई, कहीं किसी लिंचिंग के परिवार में नहीं गई, कुछ नहीं किया। लेकिन पाँच साल के बाद अचानक वो पैराट्रूप से उतर करके और यूपी में लीडरशिप में आ गई, ईस्टर्न यूपी की उनको जिम्मेदारी सौंप दी गई।
नहीं, पर मैं ये कहना चाह रहा था कि वही कि चौकीदार चोर है का नारा खूब गूंजा तो इस बार ऐसा लगा कि बनाने की हम्म
तो कनेक्ट कैसे होगा? कनेक्ट नहीं, गुंजाने की कोशिश की गई राहुल गांधी ने। अब इसका भी कंपैरिजन कीजिए, राहुल गांधी चौकीदार चोर है कहते हैं, लेकिन आपको क्या लगता है कि लाखों करोड़ों लोग कह रहे हैं? नहीं कह रहे हैं। ऐसा लगता है कि अकेला परसेप्शन है ये, अकेला राहुल गांधी ये कह रहा है कि चौकीदार चोर है। अब इसका कंपैरिजन कीजिए उनके पिताजी के खिलाफ जब आरएसएस, बीजेपी, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद और समाजवादी और जितनी भी गैर कांग्रेसी ताकतें थी, उन्होंने एट्टीज़ में जब नारा लगाया था, गली गली में शोर है, राजीव गांधी चोर है, ये जनता का नारा बन गया था। सड़कों पे नारे लगने लगे थे, यूनिवर्सिटीज़ में लगने लगे थे, नौजवान जो है वो जितने भी एंटी कांग्रेस थे सब लगाने लगे थे। ये फेलियर है राहुल गांधी का कि चौकीदार चोर है कहते हुए अकेले नजर आते हैं वो, जबकि राजीव गांधी चोर है का नारा जब लगाया था बीजेपी वालों ने तो उनके साथ संघ भी था, उनके साथ समाजवादी भी थे, लोहियावादी भी थे, सब थे, उसका असर भी हुआ।
उसका असर भी था। एक आखिरी सवाल पश्चिम बंगाल को लेकर है कि वहाँ के नतीजे बहुत लोगों को चौंका रहे हैं, वहाँ के बड़े फैक्टर आपको क्या लगता है?
पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा अफसोस अगर किसी को होना चाहिए वो सीताराम येचुरी को होना चाहिए, प्रकाश करात को होना चाहिए। जब तक इनके सरपरस्त हरकिशन सिंह सुरजीत थे, वो पार्टी को, विपक्ष को, जनमोर्चे को कुछ न कुछ साथ रखते थे। लेकिन अब ये दिशाहारा, सर्वहारा नहीं, दिशाहारा पार्टी जैसी हो गई है, डायरेक्शन लेस पार्टी हो गई है। अब इनके पास न तो कोई रोड मैप है, न कोई विजन है और न कोई स्ट्रेटेजी है कि अपने विरोधियों को आप परास्त कर सकें।
थ्योरी तो ये भी है कि जो काडर था वामपंथी, वो इस बार भाजपा के पक्ष में,
यही मैं कह रहा हूँ, बिल्कुल। तो तो इसलिए क्योंकि ममता बनर्जी ने आपको जड़ से उखाड़ के फेंका वामपंथियों को, तो वामपंथी कैडर जो है ममता बनर्जी से बदला लेने के लिए ऐसी खबरें आई, वो भारतीय जनता पार्टी के साथ चला गया। देखिए मतलब राजनीति में कितने उलटफेर होते हैं। एक जो आ, वो मतलब हमार बाड़ी तुम्हार बाड़ी, नक्सलबाड़ी तो खैर अलग बात है, हमार नाम तुम्हार नाम वियतनाम नारा लग, लगता था जहाँ कलकत्ता में, वहाँ पर अब जय श्री राम का नारा लग रहा है।
वाम दक्षिण एक है। पर ये जय श्री राम का उदय जो उभार जो है उस, उसकी बड़ी वजह क्या है? कुछ ममता बनर्जी की ओर से क्या, जब जैसे आरोप का भी राहुल सिन्हा हैं भाजपा के राष्ट्रीय सचिव, वो ये कहते हैं कि ममता बनर्जी ने हमें मुद्दे दिए, उन्होंने मुस्लिम अपीजमेंट किया।
जय श्री राम, जय श्री राम एक पॉलिटिकल, वो तो मुद्दे अब दिए ना, अब वो मुस्लिम अपीजमेंट उन्होंने किया, वो तो अब दिया, लेकिन ममता बनर्जी खुद जिम्मेदार हैं भारतीय जनता पार्टी की जड़ें वहाँ पर जमाने के लिए। आज से बहुत साल पहले जब ममता बनर्जी, मुझे लगता है कि रेल मंत्री थी या केंद्र में थी, उन्होंने मुझसे एक ऑफ द रिकॉर्ड बातचीत में कहा था, अब मैं कह सकता हूँ उसे क्योंकि बहुत कई साल बीत गए हैं, उन्होंने कहा था कि पंचायत इलेक्शन हो रहे थे पश्चिम बंगाल में, ममता बनर्जी ने कहा था रिकॉर्डर बंद करो और मुझे बताया था कि बीजेपी के साथ हम टैसिट अंडरस्टैंडिंग करेंगे ताकि मार्क्सवादियों को, कम्युनिस्टों को वहाँ से उखाड़ना शुरू किए। ये वहाँ उन्होंने इंट्रोड्यूस किया, वरना कोई नाम लेवा नहीं था भारत, पश्चिम बंगाल में भारतीय जनता पार्टी का। अब वो इतना अच्छा, फिर उसके बाद तो अटल बिहारी वाजपेयी के उसमें गई वो, तो अब उनको कुछ लोग ये भी कहते हैं कि ममता बनर्जी ने जानबूझ करके भारतीय जनता पार्टी को अपना पहला एनिमी वहाँ पर एमर्ज होने दिया ताकि कांग्रेस और लेफ्ट जो है वो दूसरे तीसरे उसमें चले जाएं और उसमें वो सफल हुई है ताकि डायरेक्ट टक्कर वो ले सके।
जी बिल्कुल।
लेकिन वो कुछ इतना ज़्यादा हो गया कि शायद 16 या 17 कितनी सीटों पर बीजेपी आ गया ये। अब थोड़ा सा बात कह के मैं ख़त्म करता हूँ। ये क्यों हुआ जब आपने पूछे जय श्री राम कैसा हो गया? भारतीय जनता पार्टी के लोग तो बाद में गए, आरएसएस के कार्यकर्ता जो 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 शाखा प्रमुख होते हैं वो कई सालों से पश्चिम बंगाल के गांव-गांव में जाके प्रचार कर रहे थे। फिर आपने देखा होगा अचानक पिछले एक दो साल में, तीन साल में रामनवमी में नंगी तलवारों के जुलूस और कुछ ज़्यादा उग्र तरीके से निकलने शुरू हुए, दंगे हुए वहाँ पे, फिर दंगों की फेक वीडियोस जारी हुए और उसमें ये दिखाया गया कि देखिए मुसलमान हावी हो गए हैं और हिंदू दब गए हैं। इसमें बीजेपी डायरेक्टली कहीं इन्वॉल्व नहीं थी, लेकिन बीजेपी को इसका बेसाख्ता राजनीतिक फ़ायदा मिला क्योंकि आइडियोलॉजी हिंदुत्व की थी और हिंदुओं को लगा कि ये ममता बनर्जी जो हैं वो जाति कर रही हैं।
चलिए एक आखिरी में जिसको कहते हैं कीवर्ड्स के तौर पे इस चर्चा का उपसंहार, दो तीन मुद्दे जिनकी वजह से नरेंद्र मोदी जीते। विकास भी आएगा उसमें, क्या राष्ट्रवाद भी आएगा, हिंदुत्व भी आएगा, सुशासन भी आएगा, सामाजिक कल्याण भी आएगा।
तीन मुद्दे मैं गिनाता हूँ, नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी और नरेंद्र मोदी।
ये जी।